Hello students, how are you? I hope you are well. So today we will discuss about the fifth chapter of math of 8th class, which is data handling. Data handling. Okay, so let's start. सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास जो क्वेश्चन अराइज होता है कि हम Data Handling पढ़ते क्यों हैं, क्यों पढ़ रहे हैं हम Data Handling को। तो सबसे पहले तो इसकी इंपॉर्टेंस ही पता होना चाहिए कि हम हमारी डेली लाइफ में इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, कहाँ पे यूज होगा ये, वो पता होना चाहिए ना, तभी तो पढ़ने का कुछ फ़ायदा है। तो इसका जो Data Handling का जो यूज है हमारे लाइफ में वो है जब हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है और एक ही एक ही कंसेप्ट से रिलेटेड हमारे पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हो जाती है, अगर हमें वो हैंडल करके रखना है तब हम Data Handling यूज़ करते हैं। जैसे अब हम ये आ, हमारी जो डीएमसी होती है, जो मार्कशीट होती है, अगर आपने वहाँ पे देखा हो तो, या फिर जब हमारा रिजल्ट आता है, जो हम जब रिजल्ट देते हैं टीचर्स, तो हमें एक सर्टिफिकेट मिलता है जिसके अंदर यहाँ पे इस साइड सब्जेक्ट लिखे होते हैं, यहाँ पे मार्क्स कितने में से आए हैं वो आउट ऑफ हंड्रेड और उसमें ग्रेड पॉइंट साथ में, ठीक है, और यहाँ पे लास्ट में ओवरऑल। तो ऐसे वो क्या होता है, एक टेबल सी बनी होती है, तो वो टेबल भी क्या है, एक Data Handling की एक क्या फॉर्म है, ठीक है। लेकिन अब जो हमारी क्लास, हमारे इस, इस चैप्टर में हमें डिस्कस करना है एट्थ क्लास में, वो है हमारे पास तीन फॉर्म, जिसके अंदर एक तो है हमारे पास पिक्टोग्राफ, दूसरा है Bar graph और तीसरा है Double Bar graph. तो पहले तो हम क्या करते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन देखते हैं जिसको हम यहाँ कलेक्ट कर सकते हैं और यूटिलाइज कर सकते हैं। तो हमारी डेली लाइफ में, जैसे कि आपने अभी भी हमारे जो टेस्ट मैच चले हुए हैं, आपने टेस्ट मैच में देखा होगा, वहाँ पे भी शो करते हैं कि इतने, जैसे विराट कोहली इतने मैच खेल चुका है और इतने मैच खेलने के बाद उन्होंने इतने रन बनाए हैं टोटल, ठीक है। तो फिर ये क्या होता है कि runs made by a batsman in the ten last ten test matches. तो ये अगर उनको अरेंज करना हो हमें, तब भी हमें Data Handling की ज़रूरत है, ठीक है। या फिर अगर हमें क्या दे रखा हो कि मार्क्स आए हों स्टूडेंट्स के किसी क्लास में या फिर किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट के, ठीक है, तो तब भी हम क्या यूज़ करते हैं, Data Handling यूज़ करते हैं। या फिर जैसे हम क्या करें, जब स्टोरी बुक्स होती हैं जो जो स्टूडेंट्स के द्वारा या फ्रेंड्स के द्वारा रीड कर ली जाती हैं, तो वो भी अपनी अपनी एक डाटा डेटा तैयार कर लेते हैं कि मैंने ये ये वीडियो, ये ये जो हमारी स्टोरी है, ये ये मैंने रीड कर लिया, और इसके बाद वो जो नया नई बुक रीड करेगा तो उसके को आसानी से उसकी हेल्प से क्या कर सकता है, रिकॉग्नाइज़ कर सकता है कि ये तो मैंने पढ़ ली थी, अब मुझे ये नहीं लेनी, ठीक है। तो ये है कुछ डेटा जो हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। तो अब इसी डेटा को जब हम रिप्रेजेंट करते हैं तो हमारे पास तीन फॉर्म होती हैं। जो फर्स्ट फॉर्म है हमारे पास वो है पिक्टोग्राफ। पिक्टोग्राफ मीन्स जो भी हमारे पास मटेरियल है हम उसकी एक फेयर ना सही, जैसे भी हमें पिक्चर बनानी आए, पिक्टो नाम से पता लग रहा है ना, Pictograph, कि हम क्या करें, पिक्चर बना दें उसकी, ठीक है, बस जिसको देखते ही हमें पता लग जाए कि हाँ ये इस चीज़ की बात कर रहे हैं। जैसे अगर हम बात करें गाड़ी की, कार की, तो उसको हम ऐसे करके बना देंगे, ठीक है, और यहाँ पे भी पहिया लगा देंगे और यहाँ पे भी, ठीक है, तो ये हमारी गाड़ी बन गई। अब उसके बाद अगर हमें हम बात करते हैं साइकिल की, तो हम ऐसे करके साइकिल बना देंगे, ठीक है, ऐसे करके। तो ये क्या है, रिप्रेजेंटेशन है हमारी, जो जिस चीज़ की हम बात कर रहे हैं, जो हम डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। अब जैसे मान लो कोई कोई कंपनी है जो एटलस कंपनी है, वो साइकिल बनाती है, मान लो उसका 2015 में 1000 जो साइकिल है वो सोल्ड हो गए उसके, बिक बिक गए, ठीक है। अगर 2016 की बात करें तो तब मान लो उसके 700 थे, नेक्स्ट टाइम और कम और कम या ज़्यादा, ठीक है, जो भी उसका वो बने, तो उसको हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे ईयर्स लिख दे लिख सकते हैं और हम मान सकते हैं कि एक जो ये साइकिल की फॉर्म है वो कितने साइकिल को रिप्रेजेंट कर रहा है, मान लो 500 को कर रहा है, 500 को। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 2015 में उसने यहाँ पे कंपनी का नाम, ईयर, ठीक है, और यहाँ पे जितने उसने सोल्ड किए हैं वो, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, पिक्चर बना देंगे ऐसे साइकिल की, ऐसे वाली, ठीक है, जिससे हमें ये पता लग गया ना क्यों क्योंकि एक हमारा कितने को रिप्रेजेंट कर रहा है, 500 को, तो अब हमने दो लगा दिए यहाँ पे, तो इसका मतलब 500 प्लस 500 1000, ठीक है। तो ऐसे करके हम इसको यूज कर सकते हैं। अब हम एक एग्जाम्पल देखते हैं जिसकी हेल्प से और भी आपको अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। जो अगर हम मान के चलें कि एक हमारे पास ये ऐसी गाड़ी है, ठीक है, ऐसे ही हमारे पास क्या है, एक गाड़ी है, और ये एक गाड़ी हमें 100 कार को रिप्रेजेंट कर रही है यहाँ पे, ठीक है। और जो बोला गया है इसके अंदर वो ये बोला गया है कि जुलाई मंथ में एक कंपनी है उसने 250 जो अपनी कार हैं वो सोल्ड की हैं, बेची हैं, और अगस्त में उसने 300 बेची हैं, ठीक है। तो फिर अब हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें यहाँ पे चेक करना है कि हम कैसे इसका Pictograph बनाएंगे। तो Pictograph बनाने के लिए हम क्या लिखेंगे, पहले पहले हम यहाँ पे एक लाइनिंग ड्रॉ कर लेंगे जैसे, ठीक है, और यहाँ पे ये चीज़ रिप्रेजेंट करेंगे कि हमारी एक जो हमने ऐसा एक सिंबल बनाया है वो सिंबल हमारी कितनी जो भी थिंग्स हैं, जो भी वस्तु है हमारे पास, किस कितने को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो हमारे हंड्रेड कार्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये एक ऐसा फिगर, ठीक है। तो अब उसने बोला है कि जुलाई के अंदर, जुलाई में उन्होंने क्या किया था, उन्होंने 250 जो उनकी कार्स थी वो सोल्ड कर दी, बेच दी। तो अगर 250 बनाएंगे तो यहाँ पे 2 तो बन जाएगा, लेकिन 50 के लिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, स्मॉल करना पड़ेगा। मतलब या तो इसका हाफ रिप्रेजेंट करेंगे या फिर क्या करेंगे, इसको 100 कार रिप्रेजेंट करने की बजाय 50 कार्स रिप्रेजेंट कर देंगे, यहाँ पे हम 5 कार बना देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम, हम क्या करते हैं, फिफ्टी कर लेते हैं क्योंकि आसान इजी रहेगा, अदरवाइज़ फिर हमें हाफ बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, हमें फिफ्टी ले लिया, इसको फिफ्टी रिप्रेजेंट कर रही है एक ये, तो हमें बनाने हैं टू फिफ्टी, तो two fifty by fifty five, तो हमें कितनी कार बनानी पड़ेंगी इसके अंदर, फाइव कार्स, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐसे बना देंगे, ठीक है। तो ऐसे यहाँ करके हम जो फाइव कार हैं वो बना के रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि हमारे पास क्या है, जो जुलाई है, जुलाई में जो कंपनी है, कंपनी ने पांच कार का सेट वो किया था। एक कार किस कितने को रिप्रेजेंट कर रही है, पचास कार्स को। एक जो गाड़ी सी बना रखी है हमने, एक जो ये सिंबल है कितने को रिप्रेजेंट कर रहा है, पचास कार को। तो इसका मतलब हमने कितनी वन फिफ्टी टू फिफ्टी जो कार थी वो सोल्ड की थी लास्ट मंथ, ठीक है। तो ये इसकी रिप्रेजेंटेशन हो जाएगी। अब उसके बाद उन्होंने बोला है कि अगस्त में, अगस्त में उन्होंने थ्री हंड्रेड की, तो थ्री हंड्रेड की तो एक फिफ्टी को, तो थ्री हंड्रेड बाई फिफ्टी, तो यहाँ से फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, तो हमें सिक्स बनानी पड़ेगी यहाँ पे, ठीक है। हम छोटी छोटी बना देते हैं ताकि हमारे सर इसमें आस के जो हमने टेबल बनाई हुई है यहाँ पे, ठीक है। तो ये होती है हमारी जो Data Handling है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ इन पिक्टोग्राफ की फॉर्म में। आई समझ में? आई होप कि आपको इसको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। और ऐसे ही करके हम क्या कर सकते हैं, हमारे जो बहुत सारे क्वेश्चन है न्यूमेरिकल हैं वो भी सोल्व कर सकते हैं। अब मान लो ये जो हम हमारे पास एक क्वेश्चन ये दे दे कि उसने जुलाई में तो बनाई हम टू फिफ्टी कार, ठीक है, जो कंपनी है उसने टू फिफ्टी कार बनाई है जुलाई में, और अगस्त में बनाई है उसने थ्री हंड्रेड, तो वो नेक्स्ट मंथ कितनी बनाएगी सितंबर में। अब हमें पता है कि यहाँ पे फिफ्टी का गैप आया हुआ है, तो यहाँ पे कितनी बनाएगी, थ्री फिफ्टी बना देगी, ठीक है। तो ऐसे करके हम क्या कर सकते हैं, जो हमारा डेटा है, जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन है, उसको हम पिक्टोग्राफ की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। उसके बाद अगर हमारे पास है जो सेकंड जो हमारे पास तरीका है रिप्रेजेंट करने का, जो हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है उसको, तो वो होता है हमारा Bar graph. इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम a display of information using bars of uniform width and their height being proportional to the respective value. यहाँ पे क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे बार्स बनाते हैं ऐसे वाले बार, वहाँ पे तो पिक्चर बना रहे थे, यहाँ पे ऐसे वाले वाले बार बनाएंगे जो क्या होंगे होंगे इक्वल विड्थ में होंगे, ठीक है। हाइट उनकी कम ज़्यादा होगी क्योंकि जितना हमारे पास डाटा होगा उसके अकॉर्डिंग जाएगी वो तो हाइट तो, लेकिन जो इसकी विड्थ है वो कांस्टेंट है, सभी के अंदर सेम रहेगी हमारी, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो आप इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। अगर हम मान लेते हैं कि ये एट्थ क्लास के जो बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, विद्यार्थी हैं, उनकी नंबर की 2003 में इतने थे, 2004 में इतने हैं, 2005-6 में इतने हैं और 6-7 में इतने हैं। जैसे क्या होता है, अब 2021 चल रहा है, ठीक है, तो अब आपका जो सेशन है ये 2022-21 था, फिर उसके बाद अब जो नया आया है 2021 से टू 2022 है, फिर उसके बाद इससे पीछे अगर देखें हम तो यहाँ पे 2019 टू 2020 था, फिर उसके बाद यहाँ पे 2018 टू 2019 था, ठीक है। तो ऐसे करके इन्होंने दे रखा है हमें कि कुछ यहाँ पे एकेडमिक ईयर्स हैं जब मतलब बच्चे पढ़ रहे थे, तो जो एक साल था हमारे पास, मान लो हम 2000 यहाँ पे पहले बात करते हैं हम 2018 टू 19, उस सन में हमने मान लिया हमारे पास जो एट्थ क्लास में बच्चे थे वो थे 100, ठीक है। जब हमारे पास 2019 टू 2020 ईयर्स आया, वो सेशन आया, तब उस सेशन में हमारे पास कितने बच्चे थे, हमारे पास थे 200 स्टूडेंट्स, ठीक है। अब 2020 से 2021 में जब हमारे पास नेक्स्ट ईयर आया, सेशन आया, तब हमारे पास 250 स्टूडेंट्स थे, ठीक है। और 2020 से 21 से 22 वाला जो सेशन आया उसके अंदर हमारे पास कितने हैं, मान लो 300 हैं, ठीक है। अब इसको हमें किस फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। तो इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, हम पहले हम जैसे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे ग्राफ बनाते हैं तो हम पहले वो ड्रॉ करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो हमारे पास जैसे मान लो ये है यहाँ पे एक्स एक्सिस और ये है हमारी वाई एक्सिस, ठीक है। स्केल से बनाओगे और बिल्कुल स्ट्रेट बनाओगे। और यहाँ पे हमने रिप्रेजेंट कर दिए एकेडमिक ईयर्स, जिसके अंदर वेरिएशन आ रही है वो यहाँ पे, ठीक है। और साथ में यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ये भी तो वेरी हो हो रखे हैं ना, ठीक है। तो एक साइड में इसको रिप्रेजेंट कर देंगे, एक साइड में इसको रिप्रेजेंट कर देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा ग्राफ बनेगा, जो नंबर हैं वो हमने यहाँ पे किए हैं ताकि हम क्या करें, हॉरिजॉन्टल बनाएं, वर्टिकल बनाएं। वर्टिकल भी बन सकता है और हॉरिजॉन्टल भी। हॉरिजॉन्टल कब बनता, अगर हम ये एकेडमिक ईयर है जो ये यहाँ पे ले लेते और जो हमारे ये स्टूडेंट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे आ जाते, ठीक है। फिर हमारा क्या बनता, हॉरिजॉन्टल बन जाता, लेकिन अब हमारा वर्टिकल ठीक बनेगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे डिनोट कर दिया हमारा जो फर्स्ट सेशन था 18 टू 19, यहाँ पे डिनोट कर दिया हमने 19 टू 20, फिर यहाँ पे 20 टू 21 और यहाँ पे 21 टू 22, ठीक है। अब यहाँ पे हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, यहाँ पे भी हम, अब हमारे पास क्या है, हमारे पास 250 भी है तो हम 50 50 का गैप से कर लेंगे, 50, 100, 150, 200, 250 और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा 300, ठीक है। तो अब जब हम इसका ये डायग्राम प्लॉट करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास, जैसे मान लो यहाँ पे 18 है, यहाँ पे 19 है, एक मतलब इसकी इक्वल हमें विड्थ लेनी है ना, तो हम अपनी मर्जी से थोड़ा थोड़ा पॉइंट स्केल की हेल्प से इधर बढ़ा देंगे, हाफ हाफ पॉइंट बढ़ा देना, ठीक है, वो काफ़ी है। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्केल की हेल्प से हम इसकी इसके अंदर ड्रॉ करेंगे। तो हमारे पास देखो 2018 से 19 में कितने थे स्टूडेंट्स, 100। तो 100 के पास लेके जाना है हमें, 100 ये है, तो हमने यहाँ पे डॉटेड कर लिया पहले। फिर उसके बाद हम इसको ऐसे करके मैच कर देते हैं, ये बन गया हमारा फर्स्ट Bar graph. ओके, फिर उसके बाद हमारे पास जो है वो है 19 टू 20। 19 टू 20 हमारे पास 200 थे, तो हम क्या करेंगे, 200 का ड्रॉ कर लेंगे। ये है हमारे पास लाइन 200 की, तो हमने क्या किया, यहाँ से ये आप पेंसिल के साथ करोगे, ठीक है, क्योंकि पेंसिल के साथ जब हम इसको करते हैं तो हम इसको रब भी कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। फिर उसके बाद है हमारे पास 2020 से 21, तो 2020 से 21 के बीच में हम कैसे करेंगे, तो ये था हमारा 2019 से 20 तक का। अब जो 2020 में और 21 में हमारे पास कितना है, 250 स्टूडेंट्स हैं। तो अब यहाँ पे 250 की लाइन कौन सी है हमारी, ये वाली है, तो इसको हम थोड़ी डॉटेड से लेके जाएंगे और यहाँ पे हमने डॉट लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से स्केल लगाएंगे और यहाँ पे एक सीधी लाइन खींच देंगे, और जिससे हमारा ये ग्राफ बन गया किसका, जो हमारा 2020 से 21 ईयर है उसका। फिर उसके बाद 2021 से 2022 है, उसका हमारे पास 300 स्टूडेंट्स हैं, तो 300 के लिए हमारे पास ये लाइन आएगी, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे, ठीक है। और ये पेंसिल से करोगे आप, ताकि आप फिर बाद में जो ये डॉट लगा रहे हैं ये रब कर सकें हम। ये सिर्फ मैं आपको रिप्रेजेंट करने के लिए कर रही हूँ, क्योंकि फिर आपको पेंसिल से यहाँ पे दिखाई नहीं देगा, ठीक है। तो अब ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा Bar graph है, ये हमारा सेकंड टाइप है जिसकी फॉर्म में हम क्या कर सकते हैं, जो हमारा डाटा होता है उसको हैंडल कर सकते हैं, जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास कलेक्ट होती है उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारे पास है नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास, और हम यहाँ साथ में कुछ जो हमारे क्वेश्चंस होते हैं उनके आंसर भी दे सकते हैं। जैसे अगर हमसे पूछ लें यहाँ पे कि टू थाउजेंड ट्वेंटी से 21 के सेशन में और 2019 से 20 के सेशन में किस में हमारे पास जो स्टूडेंट्स थे एट्थ क्लास के वो ज़्यादा थे, तो हम क्या बोल सकते हैं 2020 से 21 में थे, क्योंकि हमें पता है वहाँ पे 250 थे। फिर उसके बाद आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि अगर ज़्यादा थे 2020 से 21 में तो कितने ज़्यादा थे, तो हम यहाँ क्या करेंगे 2015 में से 20 माइनस कर 200 माइनस कर देंगे, तो यहाँ पे हमारे पास 50 बचेंगे। तो हम क्या कहेंगे कि 2020 से 21 के ईयर में जो हमारे पास जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स थे एट्थ क्लास में वो 50 ज़्यादा थे, more more 50 more than the 2019 to 20, ठीक है। ये थे कुछ क्वेश्चन जो हमें यहाँ पे सोल्व करने होते हैं। अब उसके बाद जो हमारे पास है वो है Double Bar Graph. ये Double Bar Graph कब करते हैं हम, जैसे मान लो अब हमारे पास क्या है, यहाँ पे हमारे पास दो ही जो कंटेंट थे सिर्फ, एक थे हमारे पास ईयर्स और एक थे हमारे पास नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। अगर हमारे पास क्या हो, नंबर्स भी दे रखे हों और ईयर्स भी दे रखे हों और साथ में दे रखे हों सब्जेक्ट। अब हमारे पास क्या हो गया, हमारे पास जो जो डाटा है वो टू सेट्स में गिवन है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम इसको, हम यहाँ पे क्या करेंगे, Double Bar Graph है ना, तो डबल बार रिप्रेजेंट करना स्टार्ट कर देंगे यहाँ पे। तो वो कैसे करेंगे वो देखो आप। अगर हम मान लेते हैं यहाँ पे हमारे पास क्या दे रखा है, एक एग्जाम्पल से समझेंगे हम इसको Double Bar Graph को भी, ठीक है। तो अब यहाँ पे है क्या चीज़ हमारे पास Double Bar Graph में, यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है कि 2005 से 2006 तक, ठीक है, और 2006 से 2007 तक जो हमारे पास क्या थे, जो स्टूडेंट्स थे उनके जो मार्क्स आए थे वो मैथ में, साइंस में, इंग्लिश, हिंदी और सोशल साइंस, ठीक है। तो सोशल साइंस, इनमें जो हमारे मार्क्स आए हैं वो अलग अलग आए हैं, ठीक है। तो अब हमें वो क्या करना है, 2005 से 2016 में कितने कितने मार्क्स आए हैं और 2006 से और 7 में कितने कितने मार्क्स आए हैं, वो हमें रिप्रेजेंट करने हैं। एक एक स्टूडेंट के दे रखे हैं इन्होंने, ठीक है, किसी एक स्टूडेंट ने जो ऑब्टेन किए हैं, जो प्राप्त किए हैं। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी हम क्या, पहले वही एक्स एक्सिस लेंगे, ये हमने एक्स एक्सिस ले ली, फिर हमने यहाँ पे वाई एक्सिस लेनी है। तो अब ये हमारी वाई एक्सिस है, ये हमारी एक्स एक्सिस है, वो हमारी वाई वाई एक्सिस है, ये हमने बना ली। अब उसके बाद जो यहाँ पे है हमारे पास, यहाँ पे सन को हम यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देंगे कि जो हमारे पास ब्राउन कलर में जो रिप्रेजेंट हो रखे हैं वो हमारे 2005 से 6 में 6 के हैं, और जो हमारे डिफरेंट कलर ले लेते हैं हम यहाँ पे ब्लैक ले लेते हैं, ठीक है। तो उसके अंदर जो वो वाले जो हमें रिप्रेजेंट कर रखे हैं वो हमारे 2006 से 2007 के हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे अगर रिप्रेजेंट करें, यहाँ पे कितने कितने मार्क्स हमारे आए हैं मैथ में, साइंस में, और कंपेयर कर रहे हैं हम एक स्टूडेंट का, तो यहाँ पे लिखेंगे marks ऑब्टेन, जितने मार्क्स उसने ऑब्टेन किए हैं उस स्टूडेंट ने। और यहाँ पे लिखेंगे हम जो वो सब्जेक्ट जिस सब्जेक्ट की हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास पहले है मैथ, फिर है सोशल साइंस, फिर साइंस और फिर उसके बाद इंग्लिश और फिर है हमारे पास हिंदी। तो यहाँ थोड़ा गैप ज़्यादा रखना पड़ेगा क्योंकि हमें क्या करना है, दो दो ग्राफ ही रिप्रेजेंट करने हैं यहाँ पे, ठीक है। तो थोड़ा गैप हमें क्या करना था, ज़्यादा करना था। तो चलिए कोई नहीं, ड्रॉ करके देखते हैं। तो अब हमारे पास जो मैथ में मार्क्स थे उस बच्चे के 2005 से 6 में, वो थे 30 मार्क्स। तो यहाँ पहले रिप्रेजेंट कर लेते हैं, 10, 20, 30, 40, 50, 60, ये है हमारा 17, ठीक है। 10, 20, 30, 40, 50, 60 और ये 70, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या बोला इन्होंने कि जो बच्चा है उसने, हमने क्या किया 2006 और 7 को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, ब्लैक से। पहले 6 7 में देखते हैं, तो 6 7 में जो मैथ में मार्क्स थे वो थे 60, तो 60 मार्क्स यहाँ के अकॉर्डिंग यहाँ पे आने चाहिए, तो हम यहाँ पे बना देते हैं, ये बन गया हमारा बार, ठीक है। अब उसी बच्चे के जो हमारे पास फाइव और सिक्स में जो मार्क्स थे वो कितने थे, अगर देखा जाए तो यहाँ पे वो थे हमारे पास यहाँ पे कितने, थर्टी मार्क्स। तो थर्टी मार्क्स यहाँ रिप्रेजेंट करेंगे और ये बन गया हमारा थर्टी मार्क्स का, ठीक है। चाहो तो आप कलर भी फिल कर सकते हो ऐसे करके, ठीक है। ये हमारा क्या है, ब्राउन कलर कर दिया हमने टू थाउजेंड फाइव से सिक्स को रिप्रेजेंट करने के लिए, और ब्लैक कलर कर दिया हमने टू थाउजेंड सिक्स से सेवन को रिप्रेजेंट करने के लिए। ऐसे ही करके हम क्या कर, करेंगे, सभी जो हमारे सब्जेक्ट हैं सब सभी सब्जेक्ट्स को ऐसे ही हम रिप्रेजेंट करेंगे यहाँ पे। तो अब उसके बाद जो हमारे पास है, जो एसएस में है हमारे पास आगे, वो है हमारे पास जो 2005 में जो मार्क्स थे फाइव सिक्स में 50 थे, और जो सिक्स और सेवन में थे वो थे उसके फिफ्टी फाइव, फिफ्टी और फिफ्टी फाइव। तो अगर हम पहले सिक्स और सेवन का रिप्रेजेंट करें तो सेवन में सिक्सटी फाइव थे, तो सिक्सटी फाइव नहीं सॉरी फिफ्टी फाइव थे, फिफ्टी फाइव की हाफ ले आते हैं यहाँ से, फिफ्टी की और सिक्सटी के, ये हो गया। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसको ऐसे करके हम रिप्रेजेंट कर देंगे, यहाँ पे ये कर दिया हमने इसको रिप्रेजेंट, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारे पास है नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास जो 2005 से 6 के मार्क्स थे, जो 5 से 6 के मार्क्स थे उसके 50, तो 50 तो हमारा यहाँ पे आता है, यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले इसको ऐसे ड्रॉ कर लेंगे और फिर यहाँ से यहाँ पे इसको मिला देंगे। तो यहाँ से ये बन गया हमारा जो 2005 से 6 में उसके सोशल साइंस में मार्क्स आए थे। फिर उसके बाद हम यहाँ पे साइंस में दिखाएंगे, तो साइंस में जो आए थे आ, हमारे पास 45 थे साइंस में 2005 टू 6 में 45। ये हमारा 40 है, ये हमारा 50 है, तो इसकी हाफ ले लेते हैं हम, यहाँ पे इसकी हाफ आ जाएगी हमारे पास। तो हम पहले 2005 से 6 का रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो हम ऐसे करके रिप्रेजेंट कर देंगे, ठीक है। अब उसके बाद हमारे पास क्या है, 2006 से 7 के, तो वो हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, वो कितने हैं, वो हमारे 50 हैं, तो 50 हैं तो मामूली सा ऊपर ही आएगा इससे थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ से आएगा ऐसे ऐसे करके, ठीक है। और फिर इसको हम शेडेड कर सकते हैं, तो हम ऐसे करके शेडेड कर देंगे इसको, ऐसे ही हम इसको शेडेड कर देंगे ताकि रिप्रेजेंटेशन थोड़ी अलग सी रहे, ठीक है। फिर उसके बाद है हमारे पास इंग्लिश के। अब इंग्लिश में कितने मार्क्स आए हैं उस बच्चे के, जब वो 2005 और 6 में था, ठीक है, तो 2005-6 में उसके जो इंग्लिश में मार्क्स थे वो थे उसके स्टार्टिंग में 55, ठीक है। और जब वो 2006 और 7 में हुआ तब उसके वो कम हो गए और वो हो गए 45, 55 और 45। तो पहले यहाँ 45 तो यहाँ पे आएगा ऐसे यहाँ पे, और जो 55 है वो यहाँ पे आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो पहले उसके क्या थे मार्क्स ज़्यादा थे, तो पहले मार्क्स ज़्यादा थे लेकिन बाद में कम हुए हैं, तो बाद में उसके 45 हुए हैं। तो यहाँ पे हम बना देते हैं पहले बाद वाले के 2005 6 टू 7 के, और फिर यहाँ पे बना देते हैं हम 2005 से हमारे पास जो 6 के मार्क्स हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा 5 से 6। अब इसको भी हम ऐसे ही शेडेड कर देते हैं, लाइन ड्रॉ कर देते हैं इसके अंदर, ताकि थोड़ी अलग सी रिप्रेजेंटेशन बनी रहे, ऐसे ही यहाँ पे, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारे पास है हिंदी में, तो हिंदी में हमारे पास मार्क्स कितने दे रखे हैं इसके, इसके दिए हुए हैं दोनों जो ईयर हैं 2005 में भी, 5 6 में भी और 6 7 में भी उसके 60 मार्क्स हैं, ठीक है। तो 60 मार्क्स यहाँ से हाईएस्ट है मतलब सभी में, तो ये हमने पहले बना दिया इसका जो 6 से 7 के बीच में जो उसके मार्क्स थे, और फिर हम यहाँ पे बना देते हैं जो उसके 5 से 6 में जो उसके मार्क्स थे, ठीक है। और ये हमने कर दिया इसको रिप्रेजेंट, ठीक है। तो ये था हमारा हमारे थ्री टाइप ऑफ जो हमने क्या लिए थे रिप्रेजेंटेशन थी, जो हम हमारे पास Data Handling है उसमें हम जो हमारा डाटा है या हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है उसको हम कैसे हैंडल करके रख सकते हैं। तो इसमें हमने दो बार बनाए हैं, तो इसलिए हम इसको नेम देंगे Double Bar Graph, ठीक है। तो हमने क्या क्या पढ़ा, फर्स्ट हमने पढ़ा Pictograph, सेकंड हमने पढ़ा Bar graph और थर्ड हमने पढ़ा Double Bar Graph, ठीक है। तो ये था इसका बेसिक इंट्रोडक्शन ओनली। तो नेक्स्ट वीडियो में हम स्टडी करेंगे इससे रिलेटेड जो हमारे पास न्यूमेरिकल हैं कि हम कैसे जो अगर हमारे पास जो क्वेश्चन दिए होंगे तो उनको कैसे सोल्व करेंगे। और भी हमारे पास हैं टैली मार्क्स हैं, टैली मार्क्स को कैसे यूज़ करेंगे, ग्रुपिंग कैसे करेंगे जो हमारे पास डाटा होता है उसकी, और फिर उसके बाद जो बार्स हैं विद आर डिफरेंस कैसे मेजर करेंगे, उनको कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो ये अगर इंटरवल कम कंबाइन हो तब उनको कैसे बनाएंगे। जैसे अब यहाँ पे आपने देखा कि जो 2025 और 2026 है, 2026 सॉरी 2005 और 2006 है, तो ये 6 इसके अंदर भी है और इसके अंदर भी है, तो कॉमन है ना दोनों में इंटरवल, तो इसलिए इनको हमने क्या करके बनाया, ऐसे मैच करके बनाया। अगर ये 2006 तक होता और ये 2007 और 8 का होता तो हम यहाँ पे बीच में स्पेस छोड़ देते हैं, ठीक है। तो इनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये था, था इसका बेसिक इंट्रोडक्शन, जिसके अंदर हमने क्या पढ़ा, पिक्टोग्राफ और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, और साथ में हमने क्या पढ़े, Bar graph और Double Bar Graph, और इनके एक एक दो दो हमने एग्जाम्पल भी डिस्कस किए हैं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, कुछ और जो इसके क्वेश्चन रहते हैं उनको सोल्व कर, करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए मेरी वीडियोज़ को। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी वीडियोज़ की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ऑल द बेस्ट.